पापों से मुक्ति मिलती है भगवान badrinath का दर्शन करने से। जीवन की अनंत यात्रा में अनेक ऐसे प्रसंग आते हैं कि जब भगवान को ही व्यक्ति अपना सहारा मानता है।
भगवती हरिवल्लभी ललिते त्रिभुवन भोक्तरी प्रसिद्धमां विष्णुपत्नीं क्षमां देवी माधवी माधवां प्रियां लक्ष्मी वल्लभां महालक्ष्मी च विद्महे विष्णुपत्नी च धीमहि तन्नो श्री महालक्ष्मी प्रचोदयात्।
आरती हो रही है भगवान की। प्रधानमंत्री Narendra Modi पूरी श्रद्धा के साथ जो है badrinath जी के धाम में अलकनंदा के किनारे कलकल बहती हुई अलकनंदा अपने पूरे वेग से जब बहती है तो निश्चित रूप से वो सनातन की उन तमाम सारी मान्यताओं को अपने में लपेटे हुए धरती तक जाती है, जो हमारा वैदिक काल से लेकर पौराणिक काल से लेकर हमारी सामर्थ्य का प्रतीक रहा है।
ओम लक्ष्मी क्षीरसमुद्रराजतनयां क्षीरदुरांगेश्वरीं दासीभूतसमस्तदेवनितां लोकैकदीपाङ्कुरां श्रीमत्चन्द्रकटाक्षलटधरां ब्रह्मेन्द्र गंगाधरां स्वातैर्लोक्यकुटुम्बिनीं सरसिजां वंदे मुकुन्दं प्रियां। ओम दासी लक्ष्मी बुद्धि श्रद्धा सतां कुलजन प्रवर्तनां त्वां तां सतां परिपालय देवी।
वही यहाँ पर अलकनंदा, चाहे मंदाकिनी केदारनाथ से यमुनोत्री, गंगोत्री और अंत में गंगा पूरी धरती को, को तृप्त करते हुए जाती हैं।
ओम महालक्ष्मी च विद्महे विष्णुपत्नी च धीमहि तन्नो
और यही प्रवाह हमारी आध्यात्मिक चेतना को पुष्ट करता है, यही प्रवाह हमारी राष्ट्रीय एकता को पुष्ट करता है, यही प्रवाह उत्तर से दक्षिण को, दक्षिण से पूरब को, सबको जोड़ करके रखता है।
श्रीमत्चन्द्रकटाक्षलटधरां ब्रह्मेन्द्र गंगाधरां स्वातैर्लोक्यकुटुम्बिनीं सरसिजां वंदे मुकुन्दं प्रियां। महालक्ष्मी च विद्महे विष्णुपत्नी च धीमहि तन्नो श्री महालक्ष्मी प्रचोदयात्।
प्रधानमंत्री का मुख्य पुजारी तिलक कर रहे हैं उन्हें।
प्रधानमंत्री जी, महालक्ष्मी जी की ओढ़ाई चुन्नी देना चाहते हैं।
और इस प्रकार आप देख रहे हैं कि प्रधानमंत्री पूजा अर्चना करने के बाद अब मंदिर के गर्भगृह से निकलने वाले हैं। इस वक्त महालक्ष्मी माँ की पूजा करते हुए भगवान के साथ लक्ष्मी जी की यही आराधना और पूजा आवश्यक होती है।
श्री महालक्ष्मी भ्यो नमो नमः।
और यही कारण है कि प्रधानमंत्री भगवान की पूजा अर्चना के बाद माँ लक्ष्मी की पूजा अर्चना कर रहे हैं।
ओम श्री महालक्ष्मी भ्यो नमो नमः।
अंग वस्त्र देकर के प्रधानमंत्री के मुख्य पुजारी प्रधानमंत्री का स्वागत कर रहे हैं। अब इसके साथ ही प्रधानमंत्री Narendra Modi अब संपूर्ण मंदिर का गर्भगृह के अतिरिक्त जो स्थान है अवलोकन करते हुए और क्या कुछ व्यवस्था है वहां, क्या कुछ अपेक्षा है वहां, प्रधानमंत्री से निश्चित रूप से पुजारी बताते हुए। और यह वह स्थान है जहां मंदिर प्रशासन की ओर से प्रधानमंत्री को भेंट भी दी जाएगी, प्रसाद भी दिए जाएंगे, एक स्मृति चिन्ह दिया जाएगा उनके यहाँ पर पूजा अर्चना करते हुए। शंकराचार्य के चरणों में अपना शीश नवाते हुए प्रधानमंत्री, जिन्होंने जिन शंकराचार्य ने बहुत ही कम समय में चार धामों की स्थापना की और पूरे सनातन धर्म के मानने वालों के लिए एक दिशा दी। और यही कारण है कि चाहे वो केदारनाथ का मंदिर हो या badrinath का मंदिर हो, जिसकी स्थापना में शंकराचार्य जी की दिव्य दृष्टि रही है, वहां पर भगवान के साथ साथ शंकराचार्य का भी पूजन और अर्चन किया जाता है।